हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब लोग? सब बढ़िया? Learning is fun when concepts are clear. अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो लर्निंग पढ़ने में मजा आ जाता है ना। तो आज का जो Physics का लेक्चर है वो खूब सारे आपने जो अभी तक कॉन्सेप्ट सीखे हैं ना, ये उसके ऊपर बेस्ड है। जैसे ही मैं कुछ पढ़ाऊंगी आपके दिमाग में आंसर कूद कर आ जाना चाहिए। अब कौन से कॉन्सेप्ट आप जो पढ़ चुके हैं जिसके ऊपर ये लेक्चर बेस्ड है, force on an electric dipole in non uniform field and dipole dipole interaction, है ना। तो इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन है क्या। कंफ्यूज मत होइए ज्यादा। आप बेसिकली क्या-क्या चीजें पढ़ेंगे, force, potential energy, field and torque. मोटा मोटी ये चीजें जो हैं ये पढ़ने वाले हैं। किसके ऊपर? डाइपोल के ऊपर, ऑन डाइपोल। और डाइपोल रखा कहाँ होगा? डाइपोल रखा होगा इन नॉन यूनिफॉर्म फील्ड, ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में रखा होगा। तो भैया क्या फोर्स लग रहा है, क्या फील्ड किस पॉइंट पे लग रही है, ये सारी चीजें हम पता करेंगे। इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं, ठीक है। सबसे पहले एक आइसोलेटेड चार्ज ले लेते हैं, ठीक है। ये देखो, ये पॉजिटिव चार्ज है, तो आपको पता है कि इससे जो फील्ड होती है वो ऐसे रेडियली आउटवर्ड निकलती है, ठीक है। ये रेडियली आउटवर्ड चारों तरफ फील्ड ऐसे निकलेगी। अच्छा, ये फील्ड यूनिफॉर्म है कि नॉन यूनिफॉर्म है? मान लो अगर मैं एक इस फील्ड लाइन को ले लूं तो आपको पता है कि इस डायरेक्शन में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो डिक्रीज कर रही है, है ना, वो डिक्रीज कर रही है। कहीं पे मैंने कोई एक पॉइंट मान लो, ये पॉइंट ओ मान लिया है ना। फील्ड एट ओ कैसे लिखोगे? Electrostatic constant K times the charge by R square, where what is R? R इस ओ पॉइंट का डिस्टेंस है, कहां से? ये चार्ज क्यू से, करेक्ट। एक काम करो बेटा, यहाँ पे एक डाइपोल मान लेते हैं, ये डाइपोल रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज है, तो जो डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन है, ठीक है, वो यहाँ माइनस से प्लस को ऐसे जा रही है। अब देखो डाइपोल जाहिर सी बात है क्योंकि इस डायरेक्शन में ई डिक्रीज कर रहा है तो नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में रखा हुआ है, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि हम जो केस फिलहाल पढ़ रहे हैं, केस क्या हमारे पास, a dipole is kept along field line, field line of an isolated charge. Dipole is kept along a field line, ठीक है, of an isolated charge, ठीक है, ये अपना केस हो गया। अब ध्यान से देखना बच्चों, O पॉइंट पे क्या फील्ड है वो आपको पता है, और जब भी हम यहाँ पे डाइपोल की बात कर रहे हैं तो हमारा जो डाइपोल है वो आइडियल डाइपोल है, आइडियल डाइपोल को आप क्या बोल सकते हो? शॉर्ट डाइपोल। शॉर्ट डाइपोल मतलब चार्ज से ये जो डिस्टेंस आप आर लेकर चल रहे हो उसके कंपैरिजन में डाइपोल की लेंथ बहुत छोटी सी है, बहुत छोटी। ये दोनों चार्जेस आपस में काफी क्लोज है। फिगर थोड़ा एग्जैजरेट करके बनाया है ताकि आपको क्लियर दिखे और क्लियर समझ में आए, ठीक है। अब भैया यूनिफॉर्म फील्ड हो या नॉन यूनिफॉर्म फील्ड हो, रिकैप करो थोड़ा सा, थोड़ा रिकैप करो। रिकैप क्या करना है, याद करो कि मैंने आपको पढ़ाया था जो पोटेंशियल एनर्जी है डाइपोल की लिखी जा सकती है minus P E cos theta, है ना, या फिर minus vector P dot vector E. इस पॉइंट ओ पे at O dipole moment parallel है वेक्टर ई के, करेक्ट। तो उस केस में, इस केस में अगर मैं बोलूं पोटेंशियल एनर्जी लिखी जाए डाइपोल की तो दोनों पैरेलल है, थीटा जीरो डिग्री बना, कॉस जीरो डिग्री होता है वन, तो सिंपली माइनस पी ई ऐसे लिखा जा सकता है। Potential energy of dipole at point O लिखा जा सकता है ऐसे। अच्छा, जो फोर्स लग रहा है डाइपोल पे उसको लिखा जा सकता है minus D U by D R. Force को क्या लिखा जा सकता है? Minus D U by D R. भैया अगर याद नहीं है तो थोड़ा यहाँ पे हम रफ वर्क कर लेते हैं, रफ वर्क कर लेते हैं, है ना। आप लिखते ही हो वैसे भी, D W is equals to minus F D R, correct. और इस डी डब्ल्यू को डी यू बना दो तो माइनस एफ डी आर, ठीक है। तो एफ क्या हो जाएगा? Minus D U by D R. तो इन इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड है ना, फोर्स ऑन डाइपोल क्या लिख सकते हो, ये क्या बेटा, फोर्स ऑन डाइपोल इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओके। तो आप फाइनली यहां पे लिख सकते हो F is equals to minus D by D R, ठीक है। U की जगह पे लिख सकते हो यहां पे क्या, माइनस पीई। U की जगह पे क्या लिख सकते हो, माइनस पीई। तो ये हो जाएगा प्लस पी बाहर। भैया डाइपोल मोमेंट तो कांस्टेंट होगा ना, तो चार्ज का मैग्नीट्यूड बदल रहा है ना चार्जेस के बीच का डिस्टेंस, तो डाइपोल मोमेंट कांस्टेंट है, पी को बाहर ले लो, क्या बचा, D E by D R. क्या बचा, D E by D R बचा। अच्छा, ओ पे फील्ड कितनी है, इतनी है, K Q by R square. K और क्यू भी कांस्टेंट है, बाहर ले लो, ये हो जाएगा एफ इज इक्वल्स टू, पहले से क्या बाहर था, पी, के बाहर ले लो, ठीक है, और क्यू बाहर ले लो, तो क्या हो जाएगा, के पी क्यू बाहर, D E by D R, तो क्या बचेगा, D by D R किसका, वन बाई आर स्क्वायर का, वन बाई आर स्क्वायर का। ये तो अपना रिकैप था। इसको अब यहां पे देखो, थोड़ा थोड़ा इस तरफ सॉल्व करते हैं। तो F is equals to क्या हो जाएगा, K P Q D by D R, R की पावर माइनस टू। क्या मिलेगा, F is equals to, F is equals to minus two times K P Q, ठीक है, आर की पावर माइनस टू हो जाएगा तो आर क्यूब। क्वेश्चन आता है कि इस माइनस साइन का सिग्निफिकेंस क्या है, तो बेटा जो नेगेटिव साइन है, नेगेटिव साइन इंप्लाई करता है कि फोर्स इज अट्रैक्टिव। फोर्स क्या है, अट्रैक्टिव है, ठीक है। यानी डाइपोल पे पहली चीज तो एक नेट फोर्स लग रहा है। वैसे भी हमने पढ़ा है कि नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में डाइपोल के ऊपर नेट फोर्स लगता है, है ना। तो पहली चीज तो कि डाइपोल के ऊपर क्या है, नेट फोर्स लग रहा है, और वो नेट फोर्स कैसा है, अट्रैक्टिव, मतलब डाइपोल को वो चार्ज की तरफ खींचेगा, वो डाइपोल को क्या करेगा, इस चार्ज की तरफ खींचेगा। इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है बेटा, फटाफट नोट कर लो एकदम और कॉन्सेप्ट समझ लो, ठीक है। अब यहां पे मैंने आपसे एक बात बोली कि F is equals to minus D U by D R लिख सकते हैं, तो यहाँ पे कुछ केसेस बन सकते हैं। मान लो कि F अपन ने minus D U by D R लिखा है ना, अब U जो मैक्सिमम होता है, U max क्या होता है, PE। यहाँ पे U अपन माइनस PE लेकर चले थे क्योंकि डाइपोल मोमेंट और फील्ड क्या थे, एक दूसरे के पैरेलल थे। पर अगर ये किस केस में होता है, जब डाइपोल मोमेंट एंटी पैरेलल हो फील्ड के, जब डाइपोल मोमेंट फील्ड के एंटी पैरेलल हो तो अपन प्लस PE लेकर चल सकते हैं। उस केस में F क्या हो जाएगा, P बाहर ले लोगे, minus sign as it is, D E by D R. याद रखना कि F is equals to, F के आपने दो फॉर्मूले पढ़े, एक ये P times D E by D R, ठीक है, जब U मिनिमम है माइनस PE है, ठीक है, और एक minus P times D E by D R जब U मैक्सिमम है, ठीक है, P टाइम्स E है। अच्छा, एक और केस आ सकता है इसमें, इसमें एक और केस आ सकता है, if theta is equals to 90 degree तो cos 90 कितना होता है, जीरो। मतलब कि अगर डाइपोल मोमेंट फील्ड के परपेंडिकुलर है तो फोर्स कितना हो जाएगा, फोर्स कितना हो जाएगा बेटा, जीरो। क्यों? क्योंकि F क्या है, du by D R और U जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है, फटाफट इसको पूरा नोट कर लो, नोट्स बनाना बहुत जरूरी है, मैं बार बार कहती हूँ कॉपी निकालो और लिखना शुरू कर दो, ठीक है।
अब अगर इतनी बात बेटा आपको समझ में आ गई है, ये नीट के बच्चों के लिए मैं फिर से बता दूं, ये जो लेसन है, ये जो आज का लेक्चर है, ये खास तौर पे नीट के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, है ना, तो आपको इसकी रेगुलर प्रैक्टिस करनी है। अब हम बात करते हैं डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन की। मान लो कि आपके पास दो डाइपोल है, एक ये एक ये, ठीक है, ये Q1, ये Q1 डैश, ये Q2, ये Q2 डैश, ये माइनस प्लस माइनस प्लस, इसके सेंटर का नाम O रख देते हैं, इसके सेंटर का नाम O डैश रख देते हैं। तो यहाँ जो डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन होगी वो कुछ ऐसी होगी, P1 वेक्टर ऐसा बनेगा। यहाँ जो डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन होगी P2 वेक्टर कुछ ऐसा बनेगा। अपन पहले तो एक की वजह से दूसरे पे और दूसरे की वजह से पहले पे टॉर्क निकाल लेते हैं। बेटा देखो टाउ वन टू की अगर मैं बात करूं, है ना, तो मुझे क्या लिखना चाहिए, torque on one due to two, तो dipole moment of one cross, भैया इस पे टॉर्क लगेगा क्यों, क्योंकि इसकी फील्ड में ये रखा है, सेकंड वाले डाइपोल की फील्ड में फर्स्ट वाला डाइपोल रखा है, तो यहां पर अपन को सेकंड वाले की फील्ड देखनी है, तो P1 क्रॉस E2। देखते जाओ बेटा, इसके लिए ये तो एक्सियल लाइन है, एक्सियल लाइन है, तो ये जो भी फील्ड यहाँ पे होगी वो अलोंग द लाइन बनेगी। और कैसी बनेगी, जो भी आपको क्लोजेस्ट चार्ज दिख रहा है, closest charge minus Q two है, तो माइनस की वजह से फील्ड इधर होती है, तो इस डाइपोल की फील्ड यहाँ पे नेट जो होगी वो इस तरफ होगी, और इस ई नेट को मैंने ई टू नाम दे दिया बिकॉज ऑफ दिस, ठीक है। तो P1 और E2 के बीच में, P1 और E2 के बीच में यहाँ पे कितना एंगल बन रहा है बेटा, कितना एंगल बन रहा है P1 और E2 के बीच में, जीरो डिग्री का। ये हो जाएगा P1 E2 sin zero degree, मतलब कि टॉर्क कितना लग रहा है डाइपोल वन पे ड्यू टू टू जीरो, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली ये आपका टाइनी लिटिल होमवर्क है, torque on two due to one find out करो, ठीक है। ये क्या है, होमवर्क। और अभी अगर कर रहे हो साथ साथ में तो कमेंट में अभी के अभी लिख कर बता दो, वीडियो देख रहे हो ना तो वीडियो देख रहे हो तो अभी के अभी कमेंट में लिख कर बता दो कि मैडम इतना आ गया हमारा आंसर। चलो मैं निकालती हूँ, देखते हैं कि जो आपका आंसर आया और जो मेरा आंसर आया वो सेम है कि डिफरेंट है, ठीक है। तो जब हम निकालेंगे torque on two due to one, इसको अपन लिखेंगे dipole moment P two cross E one. यहाँ पे वन की फील्ड देखनी है, फिर से देखो एक्सियल लाइन है तो वन जो है अलोंग द लाइन होगा। यहाँ क्लोजेस्ट जो चार्ज है ओ डैश के सबसे पास जो चार्ज है वो प्लस है, तो प्लस की फील्ड रेडियली आउटवर्ड, तो यहाँ जो ई नेट बनेगा पहले डाइपोल का ई नेट जिसको ई वन नाम दे रहे हैं वो इस तरफ बनेगा। तो यहाँ पे भी डाइपोल मोमेंट और ई वन के बीच में कितने डिग्री का एंगल है, जीरो डिग्री का एंगल है, तो ये भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर हुआ? तो ये भी कितना हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे अपन ने जो केस लिया है, केस क्या लेकर चल रहे हैं, केस क्या लेकर चले, अपन फाइंड आउट क्या क्या करेंगे देखते जाना। टॉर्क ऑन वन टू जो भी है, torque on two due to one, ये सब फाइंड आउट करेंगे। Force on one due to two, force on two due to one, ये सब अपन फाइंड आउट करने वाले हैं, ठीक है। When P1 vector is parallel to P2 vector, when the two dipole moments are parallel to each other and, and lie along the same axis, lie along the same axis। देखो सेम एक्सिस पे आ रहे हैं, ठीक है। चलो अब अगेन मैं एक फोर्स तो बेटा आपको यहाँ पे निकाल के बता देती हूँ। चलो मैं निकाल देती हूँ एफ वन टू, ठीक है। तो एफ वन टू क्या हो जाएगा, minus D U by D R, ये फॉर्मूला रखोगे। मैंने आपको बोला था जब डाइपोल मोमेंट फील्ड के पैरेलल हो, फील्ड के पैरेलल हो, देखो भूले तो नहीं हो, अभी अभी क्या भी किया था हमने, तो u क्या होता है, माइनस पी ई होता है। डाइपोल मोमेंट और फील्ड पैरेलल हो तो u माइनस और f जब आप minus u by D R रखते हो तो आपका फाइनल फॉर्मूला क्या बन रहा है, ये देखो P times D E by D R, ठीक है, P times D E by D R. तो इसको अपन सीधे सीधे लिख देंगे P times D E by D R. भैया एफ वन टू निकाल रहे हो तो यहाँ पे पी वन आ जाएगा और यहाँ पे D E two by D R हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप लिख सकते हो पी वन, ठीक है, ई टू, ई टू की वैल्यू देखो यहाँ पे कितनी होनी चाहिए, एक्सियल है ना ये, ये एक्सियल फील्ड है, तो एक्सियल फील्ड के लिए ई टू की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, electrostatic constant two times dipole moment, E two निकाल रहे हो तो पी टू आ जाएगा by R cube, short dipole, ठीक है, ये आपका ई टू होगा, है ना। तो ये हो जाएगा पी वन, जो जो कांस्टेंट है देखो के टू पी टू कांस्टेंट है, तो के टू पी टू ये सब कांस्टेंट है, डाइपोल मोमेंट कांस्टेंट होगा के टू, क्या बचेगा D by D R, D by D R of R का पावर माइनस थ्री, ठीक है। तो minus three into two minus six हो जाएगा, तो क्या आ रहा है minus six K P one P two, क्या हो जाएगा minus six K P one P two, और D by D R R cube का करोगे तो R to the power minus three bar minus three minus one, तो ये आ जाएगा R to the power four, क्या आ जाएगा are to the power four, ठीक है। और अगर पोटेंशियल एनर्जी निकालनी होती डाइपोल वन की, ये क्या है, ये क्या है बेटा, ये है force on one due to two. अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी निकालनी होती, you one निकालना होता, डाइपोल वन की पोटेंशियल एनर्जी निकालनी होती, तो बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है, minus minus P one vector dot E two vector आपने किया होता, फिर से दोनों के बीच में एंगल तो जीरो डिग्री का है, है ना, तो सीधे सीधे minus P one E two, ये फॉर्मूला रखते हैं, यहाँ पे ई टू की ये वैल्यू पुट कर देते, तो आप पोटेंशियल एनर्जी भी निकाल सकते हो वन की, टू की, ठीक है। ऐसे ही force on one due to two निकाल सकते हो और force on two due to one निकाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको एक, यहाँ पे मैं आपको एक टाइनी लिटिल होमवर्क दे रही हूँ, ठीक है, टाइनी लिटिल होमवर्क, और अभी के अभी इसको करके कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर बता देना। क्या क्या निकालना है आपको, you one की कंप्लीट वैल्यू देखो यहाँ पे मैंने बता दिया, खाली ई टू पुट करना है, ठीक है, minus P one E two, put E two, put E two, और एक्सप्रेशन निकाल के बताओ कितना आ रहा है। तो टाइनी लिटिल होमवर्क एक तो ये, ठीक है, दूसरा सिमिलरली you to निकालोगे, ठीक है, तीसरा मैडम ने क्या बताया आपको, मैम ने बताया एफ वन टू, तो आप एफ टू वन निकालोगे, ठीक है। तो ये वैल्यूज जो है कैलकुलेट करके फटाक से कमेंट बॉक्स में तीनों आंसर लिख दो, ठीक है, ओके। अब आते हैं अपन फिर से दो डायपोल मानेंगे, ये एक डायपोल रखा हुआ है, ये दूसरा डायपोल रखा हुआ है, ठीक है, ये है माइनस क्यू वन, ये है plus Q one dash minus Q two plus Q two dash. कहने का मतलब ये है कि जो डायपोल मोमेंट, ये पॉइंट मैंने ओ मान लिया, ये पॉइंट मैंने ओ डैश मान लिया, इनके बीच का ये जो डिस्टेंस है ऑफकोर्स ओ डैश का ये आर है, ठीक है। यहाँ भी देख लो बेटा, इन दोनों के सेंटर के जो बीच का डिस्टेंस है वो आर है। कंफ्यूज मत हो जाना मैडम आर कहाँ से आया, ठीक है, ओके। तो जो डाइपोल मोमेंट है पी वन वेक्टर ऊपर की तरफ, dipole moment P two vector ऊपर की तरफ, ठीक है। तो इस बार जो केस अपन लेकर चल रहे हैं, फिर से पी वन वेक्टर पैरेलल है पी टू वेक्टर के, इसमें कोई शक नहीं, पी वन वेक्टर और पी टू वेक्टर पैरेलल है, ठीक है। Dipoles, dipoles lie along parallel axis, ठीक है, dipoles lie along parallel axis, ये अपन ने पढ़ा है, ठीक है, ओके। फिर से वही बात, torque on one due to two, vector P one cross E two, बात अपन को ऐसी करनी है। अब देखते जाना यहाँ पे, इस डाइपोल के लिए ओ डैश क्या है, इक्वेटोरियल पॉइंट है, है ना। तो डाइपोल मोमेंट के ऑपोजिट पी वन अगर ऊपर जा रहा है तो पी वन का जो ई वन बनेगा यहाँ पे वो नीचे बनेगा, करेक्ट? नहीं यकीन तो देख लो, पॉजिटिव की वजह से ओ पे ऐसा फील्ड बनेगा, नेगेटिव की वजह से ऐसा बनेगा, नेट नीचे बनेगा। सिमिलरली P2 अगर ऊपर जा रहा है तो E2 यहाँ पे कैसा बनना चाहिए, नीटू, नीचे बनना चाहिए, ठीक है। तो P1 cross E2, तो P1 E2, अब P1 को E2 के साथ देखो तो साइन 180 degree, but in any case torque तो जीरो हो जाएगा। सिमिलरली अगर torque on 2 due to 1 निकालोगे तो ये हो जाएगा vector P2 cross E1 हो जाएगा, ठीक है। फिर से देखो P2 और E1 के बीच में भी थीटा कितना बन रहा है, इन लोगों के बीच में एंगल कितना बन रहा है, 180 डिग्री, तो ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। अच्छा U1 निकाल लो, मतलब कि potential, potential energy of dipole P1, P1 की जो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी, ठीक है, कितनी हो जाएगी, minus vector P1 dot vector E2। कितना एंगल है दोनों के बीच में, P1 और E1, E2 के बीच में 180 डिग्री का एंगल है, ठीक है। 180 डिग्री का अगर दोनों के बीच में एंगल है तो आपको पता है maximum potential energy P1 E2 आएगा। और क्या लिख सकते हो उसको, P1 E2 की वैल्यू, बेटा देखो इसके लिए ये इक्वेटोरियल है, ये इक्वेटोरियल वैल्यू लिखी जाएगी, तो E2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, K P by R cube, है ना। तो यहाँ पे लिख दोगे K P by R cube, E2 के लिए क्या हो जाएगा P2, तो क्या आ रहा है ये K times P one P two by R cube, ठीक है। ये होगी पोटेंशियल एनर्जी फॉर 1। सिमिलरली आप U2 भी फाइंड आउट कर सकते हो। ऐसे ही force on 1 due to 2 निकाला जाए, ठीक है, force on 1 due to 2, तो 1 पे 2 की वजह से जब फोर्स निकालेंगे तो ये आ जाएगा वेक्टर अपना P one D E by D R. लेकिन क्योंकि इनके बीच में 180 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो मैंने आपको बताया था, मैं फिर से बता दूं, जब डायपोल मोमेंट और फील्ड एंटी पैरेलल होते हैं तो फोर्स का फॉर्मूला क्या है, देखो minus P D E by D R, ठीक है। तो यहाँ पे अपन आगे चलेंगे, अपन को यहाँ पे क्या लेना चाहिए, minus P one D E two by D R, ऐसे लिखना चाहिए, ठीक है। इसको और आगे सॉल्व कर देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस पी वन। अब ई टू की वैल्यू देखो, ये लिखी अपन ने यहाँ पे ई टू की वैल्यू, ये पी टू आ जाएगा, ठीक है। ये के है, अगर अच्छे से ना दिख रहा हो तो के लिख देना। तो जो भी कांस्टेंट है बाहर, पी वन तो पहले से बाहर था, के पी टू बाहर आ जाएगा, ठीक है। डी बाई डी आर किसका हो जाएगा, D by D R of R की पावर माइनस थ्री, तो माइनस थ्री और ये माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो plus three K P one P two, और डिफ्रेंसिएशन करोगे तो आर की पावर फोर नीचे आ जाएगा, आर की पावर माइनस फोर बनेगा तो, है ना।
तो बेटा ये देखो, फोर्स निकाल लिया, एनर्जी ऑफ डाइपोल वन, टॉर्क निकाल लिया। फिर से इसमें मैं आपको टाइनी लिटिल होमवर्क दे रही हूँ, है ना, ये तो आपका कर्म है, टाइनी लिटिल होमवर्क। समझ गए होगे कि मैम क्या बोलने वाली है, समझ गए कि नहीं समझे? तो टाइनी लिटिल होमवर्क, अगर मैंने you one निकाला तो आप क्या निकालोगे, you to. मैंने एफ वन टू निकाला तो आप क्या निकालोगे, एफ टू वन। तो ये छोटे मोटे होमवर्क तो आपके लिए दाएं हाथ का खेल है, बाएं का दाएं का पता नहीं, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेना बेटा, आगे समझ में? ओके, आगे बढ़े। नीट के बच्चों आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये दोनों, ठीक है। तो अभी देखो दोनों ही केसेस अगर आप देखो, जो भी दोनों केसेस आपने देखे, हमने क्या लिया है देखो, दोनों डाइपोल मोमेंट एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब अपन केस लेकर चलते हैं कि अगर डाइपोल मोमेंट्स एक दूसरे के एंटी पैरेलल हो तो, ठीक है, एक डाइपोल दूसरा डाइपोल, ठीक है, ये Q1 नेगेटिव और ये Q1 डैश पॉजिटिव, यहां पे ये Q2 डैश पॉजिटिव और ये Q2 नेगेटिव। तो यहां पे डाइपोल मोमेंट जो बन रहा है P1 ऐसा बन रहा है, यहां पे जो डाइपोल मोमेंट बन रहा है P2 ऐसा बन रहा है, एक दूसरे के ऑपोजिट, एंटी पैरेलल है। सिमिलरली यहां पे ये दो डाइपोल्स ले लिए, ठीक है, ये माइनस क्यू वन, ये प्लस क्यू वन डैश, ठीक है, ये डाइपोल मोमेंट बन रहा है ऊपर की तरफ P1, ठीक है, P2 को नीचे मान लेते हैं, मतलब कि Q2 नेगेटिव यहाँ पे है और Q2 पॉजिटिव नीचे है, तो ये जो डाइपोल मोमेंट है ये नीचे बनेगा, ठीक है। तो केस क्या लेकर चल रहे हैं बेटा अपन, केस वेक्टर P1 जो है वो एंटी पैरेलल है वेक्टर P2 के, डाइपोल मोमेंट एक दूसरे के एंटी पैरेलल है और इसमें अपन दो पार्ट्स लेकर चल रहे हैं, पार्ट ए सेम एक्सिस पे है, सेम एक्सिस, ठीक है, और पार्ट बी क्या है, पैरेलल एक्सिस, पैरेलल एक्सिस। ये पार्ट ए हो गया और ये पार्ट बी हो गया, ठीक है, ओके। यहाँ पे इसके सेंटर को मैंने ओ मान लिया, इसके सेंटर को मैंने ओ डैश मान लिया, दोनों के बीच का जो सेंटर के बीच का डिस्टेंस है आर है। सिमिलरली ये ओ है, ये ओ डैश है और ये डिस्टेंस आर है। अगला स्टेप अपना क्या होगा, अगला स्टेप होगा ई वन ई टू की वैल्यू फाइंड आउट करना। ये वन है तो ई वन यहाँ फाइंड आउट करोगे, ये टू है तो ई टू यहाँ फाइंड आउट करोगे, ठीक है। एक्सियल लाइन पे है, यहाँ पे क्लोजेस्ट चार्ज जो है वो पॉजिटिव है, पॉजिटिव से अवे, तो E1 जो इसका नेट फील्ड यहाँ फाइंड आउट करोगे तो ऐसा बनना चाहिए। इस डाइपोल के लिए, ठीक है, इस डाइपोल के लिए ये जो क्लोजेस्ट चार्ज है ये पॉजिटिव है, है ना। जैसे यहाँ पे ये पॉजिटिव था, इस डाइपोल का जो charge positive plus Q one था ये ज्यादा क्लोज था। ऐसे ही जब इसकी फील्ड यहाँ देखेंगे तो सबसे पास का चार्ज इस डाइपोल का क्या है, प्लस क्यू टू, तो इस पॉइंट पे जो ई टू बनेगा वो पॉजिटिव चार्ज से अवे, ये नेट फील्ड है, सेकंड डाइपोल का ये नेट फील्ड है, फर्स्ट डाइपोल का ये नेट फील्ड है, ठीक है, बना दिया अपन ने। ओके, देखो E2 और P1 एक दूसरे के एंटी पैरेलल है, E1 और P2 एक दूसरे के एंटी पैरेलल है, है ना। यहाँ पे इक्वेटोरियल पोजीशंस है। ओके, देख लो बेटा, अगर P1 ऊपर जा रहा है, P1 अगर ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे E1 कैसा बनना चाहिए, नीचे। P2 अगर नीचे जा रहा है तो E2 कैसा बनना चाहिए, ऊपर। ठीक है, क्लियर है। यहां पे अगर मैं बोलूं कि E2 की वैल्यू बताओ तो E2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बोलो बेटा, E2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, two times K P two by R cube, ये E2 की वैल्यू होगी। ठीक है, ऐसी अगर मैंने आपसे पूछा होता कि E1 की वैल्यू बता दो तो ये हो जाता two times K P one by R cube, ये E1 होता। ठीक है, सिमिलरली अगर मैं ये इक्वेटोरियल पोजीशंस हो गए अब, तो इक्वेटोरियल पोजीशन के लिए अगर मैं आपसे पूछूं कि E2 कितना होगा तो K P by R cube, और E2 है तो यहाँ पे P2 आ जाएगा, है ना। सिमिलरली E1 क्या हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे E1 क्या हो जाएगा, K P one by R cube, second case में। ठीक है, अब वही बात, टाउ वन टू निकालते हैं, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, P one E two, P one E two. अब P1 और E2 के बीच का एंगल देखो, साइन वन एटी जीरो बन रहा है, tau two one P two E one, angle देखो कितना बन रहा है, P2 और E1 का एंगल वन एटी, साइन वन एटी जीरो, ये मैम ने कर दिया। अब चलो पोटेंशियल एनर्जी निकाल लेते हैं, U1 की potential energy of first dipole, तो क्या हो जाएगा, माइनस पी वन, और इतना माइनस प्लस भी लिखने की जरूरत नहीं है, आपको पता है कि पैरेलल में P times E anti, sorry parallel में minus P times E, anti parallel में प्लस पी टाइम्स ई। नहीं भी समझ में आ रहा तो फिर वही पी कॉस थीटा करके कर सकते हो।
तो अगर मैं इसकी बात करूं इसकी, तो ये एंटी पैरेलल है ऑलरेडी, तो एनर्जी क्या हो जाएगी, पी वन ई टू हो जाएगी, पी वन ई टू। तो P one as it is और ई टू की वैल्यू क्या लिखी है, two K P two by R cube. तो एनर्जी क्या बन गई, two K P one P two by R cube, ये एनर्जी बन गई, ठीक है। ऐसे ही अगर force on one due to two निकाला जाए, force on one due to two, और ये अब एंटी पैरेलल है, पैरेलल नहीं एंटी पैरेलल, तो minus P one D U by sorry D E by D R, ये ई टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus P one, E two में से क्या क्या बाहर ले सकते हो, ई टू में से क्या क्या बाहर ले सकते हो। देखो बेटा मैं ये इस केस के लिए बता रही हूँ, ये पूरा जो चल रहा है यहाँ पे, ये दोनों, ये केस ए के लिए चल रहा है, केस बी पेंडिंग है और वो कहाँ जाएगा, वो आपके पॉकेट में जाएगा, केस बी आपके पॉकेट में जाएगा, क्या बन जाएगा, टाइनी लिटिल होमवर्क, है ना। क्योंकि देखो अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है, मैंने आपको क्या बोला था, concept is clear, learning is fun. तो अगर आपको प्रैक्टिस करनी है और Physics को परफेक्ट बनाना है तो ये कॉन्सेप्ट के साथ मैंने एक दो आपको सॉल्यूशन बताया, अब आपको फटाफट इसको सॉल्व करके कमेंट में अपने आंसर लिखना, मैम ये मैंने कर लिया, इतना आ रहा है, ठीक है, ओके। ये सारा कुछ अपन ने किसके लिए करा फिलहाल, केस ए के लिए करा है, इस केस के लिए आप करोगे, ठीक है, ओके। तो ये हो जाएगा अपना minus P one D E two, है ना। तो ई टू से क्या क्या बाहर ले सकते हो, टू के पी टू बाहर आ जाएगा, है ना। तो डी बाय डी आर किसका बचेगा, आर की पावर माइनस थ्री का, ठीक है। डी बाय डी आर किसका बचेगा, आर की पावर माइनस थ्री का, ठीक है। थोड़ा सा क्लटरी हो रहा है, कोई बात नहीं, अगले स्टेप में इसको अपन अच्छे से सॉल्व कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा F one two is equals to minus two K P one P two, minus three बाहर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस टू की जगह पे सिक्स, आर की पावर माइनस थ्री तो माइनस प्लस सिक्स हो जाएगा, टू के पी वन पी टू हो गया, ठीक है, और आर का पावर फोर बनेगा। प्लस आ रहा है मतलब क्या हो गया, प्लस साइन क्या सिग्निफाई करता है, रिपल्सिव फोर्स, रिपल्सिव फोर्स को सिग्निफाई करता है, ठीक है। तो जैसे हमने केस ए के लिए सारी वैल्यूज निकाली है, सिमिलरली आपको क्या करना है, tiny little homework, case B के लिए U one, U two, tau one two, tau two one, ठीक है, एफ वन टू, ठीक है, एफ टू वन, ये आपको वैल्यूज निकालनी है और कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जो है बताना है। अब बेटा कई बार एक क्वेश्चन आता है, है ना, क्या क्वेश्चन आता है, एक यूनिफॉर्म लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ये माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक जाता है, ये इस पे यूनिफॉर्मली जो है चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई डाइपोल रखा हुआ है, ये माइनस क्यू प्लस क्यू, ठीक है। अब इस डाइपोल के ऊपर आपको बताना है, फिर से वही बात है, क्या बात है भैया, टॉर्क, पोटेंशियल एनर्जी, फोर्स, ये वैल्यूज आपको बतानी है, ठीक है। ओहो टफ, ठीक है, टफ बताना है, टफ, ओके। तो बताओ, सबसे पहले देखो बेटा, यहां से अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन देखना शुरू करो तो ऐसी बनेगी। डाइपोल के सेंटर को मैंने ओ मान लिया, ठीक है। फिर से याद रखना कि डाइपोल क्या है अपना, शॉर्ट डाइपोल है। क्या है बेटा, शॉर्ट डाइपोल है। क्वेश्चन काफी बार आया हुआ है, नीट के पीवाईक्यू में आ रखा है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ओके। तो अगर मैं पूछूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड एट ओ, तो ये हमने चैप्टर वन में पढ़ा हुआ है। मैं फिर से बोलूं कि पिछले लेक्चर एक बार जाके जरूर सारे बच्चे रिवाइज कर लेना और नोट्स तो बना ही लेना, नोट्स तो बना ही लेना, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट ओ कैसे लिखा जाता है, याद है कि नहीं याद है? इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट के two times lambda by R. Lambda क्या है? लीनियर चार्ज डेंसिटी। लैम्डा क्या है? लीनियर चार्ज डेंसिटी है। क्योंकि चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, तो for uniform charge distribution, for uniform charge distribution lambda बेटा अपना कांस्टेंट होता है, ठीक है। लैम्डा क्या होता है? लैम्डा कांस्टेंट होता है किसके लिए? यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। तो केस क्या है? केस फिर से देख लो, केस क्या है? केस है to find force on dipole kept along, kept along electric field line of infinite, infinite uniform charge distribution.
ठीक है, इन्फिनिट यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, ये अपना केस बन गया, ठीक है, ओके। तो ये फील्ड जो है ये आपको याद रखनी है, करेक्ट है, ओके। अब फोर्स निकालने के पहले फिर से देखो बेटा, F is equals to minus D U by D R लिखोगे, ठीक है, तो minus D by D R किसका, minus P E cos theta का, करेक्ट। अब ये जो हमने केस पढ़ा है इसमें ये तो अपन को पता है कि डाइपोल मोमेंट इधर से इधर को होगा और फील्ड लाइन ऐसी जा रही है, है ना। अगर आप ऊपर ऐसे आँख रखो और नीचे देखना शुरू करो तो इसके चारों तरफ आप सर्कल बनाओगे इक्वल रेडियस के, तभी तो ये सिलेंडर, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर बनता है। और ये जो चार्ज है इससे रेडियली आउटवर्ड, रेडियली आउटवर्ड इस तरीके से फील्ड बनेंगी, ये रेडियली आउटवर्ड ऐसे फील्ड बनती जाएँगी। तो किसी भी एक फील्ड लाइन के अलोंग, किसी भी एक फील्ड लाइन के अलोंग आपने ये डाइपोल को रखा है। ये डाइपोल जो है ये देखो यहाँ पे इस फील्ड लाइन के अलोंग ऐसे रखा हुआ है, ठीक है। अब इसका जो डाइपोल मोमेंट है वो फील्ड, यहाँ पे dipole moment is parallel to field vector, theta कितना हो गया 0 डिग्री, कॉस 0 कितना होता है 1 होता है। और इस केस में, इस केस में हमको पता है कि अपन सीधे क्या लिख सकते हैं, कॉस 0 1 हो गया, तो d by D R E और पी को बाहर ले लिया जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा P D by D R, है ना, ई की वैल्यू के टू लैम्डा बाय आर, ठीक है। तो एफ क्या बन जाएगा, force on the dipole kept near a uniform linear charge distribution, है ना, इन्फिनिट लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या बन जाएगा बेटा, लैम्डा कांस्टेंट टू के लैम्डा सब कुछ बाहर आ जाएगा, तो के टाइम्स टू पी लैम्डा ये बाहर आ जाएगा, ठीक है। D by D R of R to the power minus one, तो ये हो जाएगा माइनस टू के पी लैम्डा, ठीक है, R to the power minus two, तो नीचे आर स्क्वायर बन जाएगा, है ना। तो ये जो है आपका फोर्स आ रहा है। फिर से नेगेटिव साइन क्या सिग्निफाई करता है, negative sign shows that the force is attractive, shows that the force is attractive, ठीक है। तो बेटा ये था डाइपोल डाइपोल इंटरैक्शन, जिसमें दो डाइपोल मोमेंट एक दूसरे के पैरेलल रखे हो सकते हैं, दो डाइपोल मोमेंट एक दूसरे के एंटी पैरेलल रखे हो सकते हैं, परपेंडिकुलर भी रखे हो सकते हैं, ठीक है, परपेंडिकुलर भी रखे हो सकते हैं। ध्यान से देखना, इस केस को भी समझ लो बेटा।
ये एक डाइपोल है, minus Q plus Q one one, ठीक है, ओके। ये दूसरा डाइपोल है, minus Q two plus Q two, ठीक है, करेक्ट है। ये इसके सेंटर के अलोंग ये रखा हुआ है, सच दैट इनके सेंटर एक ही लाइन में आते हैं, और ये जो सेंटर के अलोंग ये जो डिस्टेंस है इसको अपन ने आर मान लिया। वेक्टर पी वन कैसा बनेगा? वेक्टर पी वन ऐसा बनेगा। पी टू कैसा बनेगा? वेक्टर पी टू ऐसा बनेगा। क्लियर कट दिख रहा है, केस कौन सा है? केस कौन सा है? Vector P one is perpendicular to vector P two, ये केस है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं वन की फील्ड यहां देखी जाए तो ओ डैश इसके लिए इक्वेटोरियल पॉइंट है, पी वन ऊपर है तो जाहिर सी बात है कि ई वन जो है वो नीचे बनेगा, है ना। तो अगर मैं देखूं तो ई वन परपेंडिकुलर है पी टू के, एक तो ये बात समझ में आ रही है। और ये इक्वेटोरियल फील्ड है, ये इक्वेटोरियल फील्ड है, तो अगर मैं यहाँ पे ई वन का मैग्नीट्यूड लिख दूं तो ये होना चाहिए K P one by R cube. Short dipole है, ये बताने की बार बार जरूरत नहीं है। इस डाइपोल के लिए ओ एक एक्सियल पॉइंट है, ठीक है, क्या है? Axial point. Minus Q two पास में है तो जो ई टू बनेगा कैसा बनेगा? माइनस क्यू टू की तरफ बनेगा, ठीक है। यहां भी देखो कि वेक्टर पी वन ई टू के साथ कैसा है? परपेंडिकुलर है। यहाँ पे ई वन पी टू पे था, यहाँ पे पी वन ई टू पे परपेंडिकुलर है, दोनों के बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री का बन रहा है, करेक्ट है। और अगर मैं आपसे बोलूं कि ई टू की वैल्यू बता दो तो ई टू ये एक्सियल फील्ड है, ये एक्सियल फील्ड है, तो ई टू को कैसे लिखा जा सकता है? Two K P two by R cube. फिर से यहाँ पे हम टॉर्क, फोर्स, एनर्जी सब निकाल सकते हैं। देखो टाउ वन टू की अगर बात करी जाए, फिर से वही पी वन ई टू और P one E two sine क्या होगा बेटा? 90 डिग्री होगा, परपेंडिकुलर है। तो पहली बार टॉर्क जीरो नहीं हो रहा, पहली बार टॉर्क जीरो नहीं हो रहा, पी वन ई टू आ जाएगा और ई टू की वैल्यू रख दो, क्या है ई टू की value? Two K P two by R cube. इसको कैसे लिखा जा सकता है? Two times K P one P two by R cube, ठीक है। तो यहाँ पे tiny little homework, tiny little homework आ गया, रास्ते में था, ठीक है। टाउ टू वन क्या होगा बताओ, कमेंट करके अभी बता देना, अगर सॉल्व कर रहे हो बैठे बैठे तो इतनी बुद्धि तो तेज चलनी चाहिए कि अभी के अभी आपका आंसर आ जाना चाहिए, ठीक है। ओके, अब आते हैं अपन अगले डोमेन पे। अगर मैं बात करूं potential energy of the first dipole की बात करी जाए, ठीक है, तो फिर से देखो आप इसको लिखोगे minus P one dot dot क्या ई टू, U1 के लिए P1 dot E2 लिखोगे, पर बेटा P1 dot E2 लिखोगे, यहाँ पे डॉट का मतलब कॉस थीटा होता है और इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो चाहे आप U1 निकालो और U2 निकालो और U2, किसी भी डायपोल की इसकी एनर्जी है, इसकी एनर्जी निकालो इन ईच अदर्स फील्ड, ये जीरो आएगी, ठीक है, जीरो आ जाएगी। U2 निकालोगे तो P2 dot E1 होगा और P2 और E1 भी एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है, तो ये तो सिंपल था, ठीक है। Force on one due to two मैं पूछूं या फिर force on two due to one मैं पूछूं, तो बेटा ये भी कितना आएगा, अगर एनर्जी जीरो आ रही है तो ये भी जीरो आ जाएगा, है ना। तो ये सिंपल सा केस था। हमने लगभग सारे केसेस सेम एक्सिस पे हैं, डाइपोल मोमेंट पैरेलल है, एंटी पैरेलल है, परपेंडिकुलर है, सॉल्व कर लिए। अब आपको करना क्या है, पहले तो ये टाइनी लिटिल होमवर्क करना है, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, है ना। दूसरा नोट्स बनाने, तो आज जरा चर्चा हो जाए, किस पे, नोट मेकिंग पे चर्चा हो जाए, ठीक है। नोट मेकिंग पे चर्चा, ये ना बहुत खास बात है, लेकिन समहाउ पता नहीं क्यों आप बड़े होते जाते हो, बड़े होते जाते हो और इसको बहुत कैजुअली लेते हो। नोट मेकिंग को सबसे पहला star point, do not take this casually. आखिरी में दूसरों के नोट्स निकाल निकाल के पढ़ोगे, अपने नोट्स ज्यादा समझ आएंगे, है कि नहीं है भैया? आप जितनी भी छिचरी बिखरी राइटिंग जो लिखना है लिख लो, अपनी राइटिंग अपने को तो समझ आती है ना कम से कम, है ना। खैर इसका मतलब ये नहीं है कि बर्बाद राइटिंग लिखोगे, अच्छी लिखनी है, ठीक है, लेकिन अपने नोट्स खुद के लिए बनाना शुरू कर दो, है ना। ओके, तो नोट्स तो बनाने पड़ेंगे। अब नोट्स अगर मैं बात करूं इन Physics, Physics की बात करें, ठीक है, तो बेटा देखो एक पार्ट होती है जो आपकी थ्योरी है, जहां पे आपके सारे डेरिवेशन आते हैं, है ना। अब ये जितने भी डेरिवेशन है आपके NEET में तो आएंगे नहीं, सीबीएसई में हमेशा पिछले दस साल के पेपर निकाल के देखो तो हमेशा चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। जैसे अगर मैं चैप्टर वन की बात करूं तो गॉस लॉ से रिलेटेड डेरिवेशन हो गए, ठीक है। तो डेरिवेशन, सारे डेरिवेशन जो है वो आपको ढंग से स्टेप वाइज बनाने हैं, स्टेप के उसके नंबर होते हैं, डेरिवेशन आते ही हैं, ठीक है। तो पहला तो आपका डेरिवेशन है। अब डेरिवेशन में क्या होता है, well labelled figure, well labelled figure, ये बहुत जरूरी है। अगर आपने फिगर नहीं बनाया और डिराइव कर दिया तो जीरो, अंडा मिलेगा, अंडा। तो लेबल्ड फिगर, ये स्टेप वन। लेबल्ड फिगर के बाद Step wise equations, step wise equations लिखी जाती हैं और स्टेप वाइज इक्वेशंस लिखने के बाद फाइनल रिजल्ट लिखा जाता है। और फाइनल रिजल्ट के साथ साथ कई बार स्पेशल केसेस आते हैं, पूछे जाते हैं, तो स्पेशल केसेस है ना, जैसे हमने पढ़ा कि भैया एक डायपोल जो है यूनिफॉर्म फील्ड में रखा है, डिराइव करो कि पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी। अब पोटेंशियल एनर्जी डिराइव करने के बाद ये देखा कि कब वो मिनिमम होगी, कब वो मैक्सिमम होगी, ये सब भी तो देखते हैं। तो ऐसे स्पेशल केसेस किसी भी केस के ऊपर क्या है आपका डेरिवेशन आ सकता है। तो इस तरीके से आपको डेरिवेशन के नोट्स बनाने हैं, ठीक है। जब भी फाइनल रिजल्ट लिखो, ठीक है, तो इसको क्या कर दो, put in brackets, put in bracket या बॉक्स जिसके अंदर भी। देखो जरा, Priyanka ma'am ने पढ़ाया, अब अगर Priyanka ma'am इस फॉर्मूले को डब्बे में ना बंद करें तो आपको पता चलेगा कि ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, गुम हो जाएगा, है ना। तो जब आपके टीचर्स आपको पढ़ा रहे होते हैं तो पढ़ाते टाइम वो कई बार जो आपके इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, है ना, उसको डब्बे में बंद कर देते हैं, करेक्ट। तो आपको भी उनको डब्बों में बंद करना है। ये नोट मेकिंग का बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है बेटा। उसके अलावा अगर आप कोई कोई भी इक्वेशन लिख रहे हैं तो वो उस इक्वेशन की कोई जस्टिफिकेशन है। जैसे मैंने बोला कि U is equals to PE लिखा, PE क्यों लिखा, क्यों लिखा PE? क्योंकि डाइपोल मोमेंट और फील्ड एक दूसरे के एंटी पैरेलल थे, तो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी, डाइपोल मोमेंट टाइम्स फील्ड होगी, है ना। तो जो साइड इक्वेशंस होती हैं, साइड इक्वेशंस वो भी लिखनी है। सीबीएसई में ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो थ्योरी में एक तो डेरिवेशन हो गया, ठीक है, थ्योरी में एक तो डेरिवेशन हो गया, ठीक है। दूसरा थ्योरी में आते हैं लॉज के स्टेटमेंट्स, ठीक है, लॉज के स्टेटमेंट्स, उन स्टेटमेंट्स के मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस, मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस, तो ये भी आपको प्रॉपर तरीके से लिखने हैं। खासतौर पे जो सीबीएसई के एग्जाम्स होते हैं, है ना, तो उन पे ये जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस है उन पे डायरेक्टली आपके एमसीक्यू बन जाते हैं और कंसेप्चुअल प्रॉब्लम भी आती है। ये कंसेप्चुअल प्रॉब्लम जो है ये नीट में भी आती हैं। इन दोनों पर ही कंसेप्चुअल प्रॉब्लम, कंसेप्चुअल प्रॉब्लम दोनों में आती हैं। किसमें? नीट में और सीबीएसई में, दोनों में ही आएंगी बेटा। इनफैक्ट मैं नीट सीबीएसई क्या बोलूं, मेंस एडवांस जो exam लेना है, जो भी लेना है, जो भी आपको exam लेना है, सब में आएगा, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सबके लिए खास है। एसर्शन, रीजन, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम्स यहीं से निकल के आती हैं, इसको इग्नोर नहीं कर सकते। अगर आपको याद हो एग्जाम्पलर जब हमने सॉल्व करे थे तो खाली गॉस लॉ की स्टेटमेंट से कितने सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन बने थे, कितने। एक ये जो स्टेटमेंट आप लिखते हो कि ELECTRIC POTENTIAL at a point is relative not absolute, क्या मतलब है इसका? क्योंकि आप किसी पोटेंशियल किसी पॉइंट पे नहीं, दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे होते हो। तो जब आप कहते हो पोटेंशियल एट अ पॉइंट, तो दूसरा पॉइंट क्या है? एट इन्फिनिटी, जहां पे पोटेंशियल जीरो लिया जाता है। तो अकेले ELECTRIC POTENTIAL की डेफिनेशन ही ले लो, ठीक है, सिर्फ स्टेटमेंट और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन नहीं, साथ में अगर मैं बात करूं किसकी, डेफिनेशंस की, तो डेफिनेशन से भी कंसेप्चुअल प्रॉब्लम आते हैं। ये सारे थ्योरी के पार्ट हैं, नियम के स्टेटमेंट, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, डेफिनेशन, इनसे काफी अच्छे तगड़े वर्ड प्रॉब्लम और कंसेप्चुअल प्रॉब्लम जो है बनते हैं। तो इसीलिए इनको प्रॉपर तरीके से इक्वल स्पेसिंग देना, जब आप नोट्स बनाओगे तो क्लटरी नहीं बनाना, ठीक है। Notes must not be cluttery, must not be cluttery. Cluttery समझते हो? अगर मैंने यहाँ पे खूब सारा लिख दिया और प्रॉपर स्पेस नहीं दिया तो आपको समझ नहीं आएगा कि कहां से क्या शुरू हो रहा है, ठीक है। तो मस्ट नॉट बी क्लटरी है ना, मतलब क्या, प्रॉपर स्पेसिंग, प्रॉपर स्पेसिंग। मैं आपको सारे गुण बता रही हूं ताकि आप मुझे एक बहुत अच्छी, बहुत अच्छी नोट्स वाली कॉपी जो है बना के बताओ। और मैंने आपको पहले भी बोला है रिवॉर्ड्स मिलेंगे फिर इसके ऊपर। तो बेटा थियोरी में इसके अलावा एक और पार्ट होता है, जो भी न्यू फिजिकल क्वांटिटी होती हैं, जो भी न्यू फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं, उन सारी न्यू फिजिकल क्वांटिटीज के unit of measurement, unit of measurement और खास तौर पे एसआई यूनिट्स, खास तौर पे एसआई यूनिट्स। वन मार्क में आ जाता है, यूनिट दे दी, बताओ पहचानो क्वांटिटी कौन, ठीक है। हेनरी किसकी यूनिट है, किसको मेजर करते हैं हेनरी में, और डायमेंशनल फॉर्मूला, डायमेंशनल फॉर्मूला दिमाग में आ रहा होगा मैम इलेवेंथ में खत्म नहीं हुआ क्या? ना बेटा ना, ना नहीं खत्म हुआ। यहां पर आपके एमसीक्यू बनने की गुंजाइश है, ठीक है। यहाँ पे दोनों ही एग्जाम्स में, किसी भी exam में यहाँ पे एमसीक्यू बनते हैं। तो ये पूरा तो अभी आपका थ्योरी हुआ है, Physics की थ्योरी की बात करी जाए तो ये आपके पूछे जाते हैं, इसीलिए प्रॉपर अंडरलाइन करो, इक्वल स्पेसिंग दो, handwriting must be legible, handwriting must be must be legible. Legible का क्या मतलब है भैया? हमने बहुत अच्छा लिखा लेकिन टीचर को पढ़ने में नहीं आ रहा, तो नंबर कौन देगा? टीचर के तुम, टीचर ही नंबर देगा। तो टीचर के पढ़ने में आए इतना, मतलब मैं ये नहीं कह रही कर्सिव लिखो, सजा धजा के लिखो, ठीक है, बस पढ़ने में आना चाहिए। एक स्टूडेंट था मेरा, उसकी राइटिंग कॉपी खोल के देखोगे इतनी सुंदर मोती जैसे अक्षर, पर अक्षर क्या थे समझ नहीं आते थे, सब वो सब कुछ ऐसा गोला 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 लगता था। तो बेटा उसको फिर मैंने धीरे धीरे समझाया कि मतलब ठीक है बच्चे की गलती नहीं, वो बचपन से वैसा लिखते आ रहा है तो एक हैबिट बन गई। लेकिन पॉइंट ये है कि जब आप board reality check board exam दोगे, वो टीचर आपका सगा टीचर नहीं है, पर्सनल टीचर नहीं है जिसने आपको एक साल पढ़ाया है। कोई भी एक, चलो नीट और मैं मेंस और एडवांस की तो बात नहीं कर रही क्योंकि वहां पे तो आपको ऑप्शन टिक करके आने हैं, लेकिन स्पेसिफिकली अगर आप बोर्ड्स के exam दे रहे हो तो भैया सामने वाले टीचर के समझ नहीं आई बात तो फिर नंबर कहाँ से मिलेंगे, है ना। तो लेजिबल हैंडराइटिंग का होना बहुत जरूरी है। ओके, अब ये तो हो गई बात how to right पे, ठीक है, और ये हो गई बात what is important या इंपॉर्टेंट टू हाईलाइट पे, ठीक है, इंपॉर्टेंट टू हाईलाइट पे। तो यहां पे हमने देख लिया कि लिखा कैसे जाए, सिंपल है, क्लटरी नहीं लिखना है, हैंडराइटिंग लेजिबल होनी चाहिए, ठीक है, और क्या क्या हाईलाइट करना है, ये सारी चीजें हाईलाइटेड होनी चाहिए क्योंकि इन सब पे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। इसके बाद एडिशनली, एडिशनली देखो मैथ्स और Physics फॉर्मूलों का गेम है, ठीक है। Physics is game of फॉर्मूले, ऑफ कोर्स फॉर्मूलों के साथ क्या क्या आएगा, कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। पर अगर आपको अकेले कॉन्सेप्ट पता है भैया 30 सेकंड के अंदर सवाल सॉल्व करना है और फॉर्मूला याद नहीं आ रहा तो कैसे चलेगा, तो फॉर्मूलों की प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। Do make, do make formula chart at the end of every chapter. आपके खुद के कुछ निमोनिक्स हो, टीचर्स आपको निमोनिक्स में पढ़ा रहे हैं, जो भी स्ट्रेटेजी ट्रिक्स जो भी कुछ भी बता रहे हैं, तो बेटा फॉर्मूला चार्ट हर चैप्टर के एंड में जरूर बताना, बनाना और एक फॉर्मूला गाइड अपने साथ रखो, ठीक है। फोल्डर ऑफ फॉर्मूला शीट। अब आप एकदम लास्ट में दिसंबर में आपको याद आएगा कि यार फॉर्मूले याद नहीं हुए थे, तब आप बनाना शुरू करोगे, ढूंढना शुरू करोगे। कई बार वो फॉर्मूले आपके समझ नहीं आएंगे क्योंकि वो आपने नहीं बनाए। तो शुरुआत से ही हर चैप्टर के एंड में फॉर्मूला चार्ट बनाना शुरू करो, फॉर्मूला का एक फोल्डर बनाओ, ठीक है। और exam के पहले जब आप फॉर्मूला रिवाइज करते हो तो फॉर्मूले के साथ बेटा आपका कॉन्सेप्ट भी रिवाइज हो जाता है, कॉन्सेप्ट भी रिवाइज हो जाता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बेटा, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर आपको नोट्स बनाने चाहिए। अब इसके बाद एक और चीज आती है, ठीक है, आप कभी भी कोई भी सब्जेक्ट पढ़ोगे तो एंड में, एट द एंड क्या करते हो आप? एट द एंड आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हो, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व करते हो। जब आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हो तो टीचर बताता है बेटा ये पहले NEET में आ चुका है क्वेश्चन, ये पहले सीबीएसई में आ चुका है, है ना। तो टीचर आपको बताता है पीवाईक्यू, तो हाईलाइट और स्टार मार्क, उस पे सितारे लगा दो, चमका दो उसको, हाईलाइट करो, स्टार मार्क बनाओ। किस पे? जितने भी आपको पीवाईक्यूज मिलते हैं, जो भी आपको पीवाईक्यूज टीचर कहेगा कि ये पहले आ चुका है, दो बार रिपीट हुआ है, तीन बार रिपीट हुआ है, तो पीवाईक्यू क्वेश्चंस जो है उनको हाईलाइट कर लो, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर आप इसको मद्देनजर रखते हुए नोट्स बनाओगे, आपकी प्रिपरेशन इतनी तगड़ी होगी कि कोई भी ना आप तो आपको बीट कर सकता है और आपके मार्क्स जो आपको चाहिए वो मिलेंगे। लेकिन हाँ, जिस रास्ते पे चलना है, है ना, वो रास्ता पता होना चाहिए। अगर आप इस रास्ते पे चलोगे, प्रॉपर तरीके से आप सारी चीजें करोगे, जाहिर सी बात है nobody can beat you in anything. So this is for today. Thank you so much बच्चा पार्टी, सी यू नेक्स्ट टाइम.